देली, वीकली और मंतली राशिफल के साथ जोतिश, वास्तु, मंत, राधी से जोड़ी वीडियोस रेगुलर लिपाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब केजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिकेजिए ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाएं। अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। कि यदि लगने नहीं पता, उसके इसमें सेकेंड बेस्ट आप्शन आपकी चंदर राशी, आपकी जन्म राशी है। नाम राशी से तभी देखें यदि आपको पता है कि आपका नाम आपके राशी पर आपके नक्षत्र पर आधारित है। संपून राशी फल होता है ये, आपके जीवन के जितने भी प्रमुक ऐस्पेक्ट्स हैं, जन्रल प्रडिक्शन, कौन-कौन से योग बन रहे हैं, करियर, बिजनस, लव लाइफ, मैरेड लाइफ, फाइनस, स्टूडेंस, हेल्थ, इन सब को इसमें कवर किया जाता है, जन्रल प्रडिक्शन के साथ, सबसे पहले लगन को देखेंगे, लगन में शनी महराज बैठे रहेंगे, और क्योंकि लगन के ही स्वामी है, तो राज्योग बनेगा, और पंचन महापुरिश्योग जिसका नाम सस होता है, वो बनेगा, और 12 तारीक तक शनी महराज यहीं प पतित हो रहे हैं, तो थोड़ा सा नकरात्मक प्रभाव सेहत पर पड़ सकता है, केतु का प्रभाव रहेगा लगन में क्योंकि नवम स्थान में बैठे हैं, तो थोड़ा सा डिटैच्ट रहेंगे, इस महीने जाधा लोगों से बातचीत करने का मन नहीं करेगा, थोड़ा अपने में खोई रहेंगे, अध्यात्मक के तरफ, स्पिरिच्वालिटी के तरफ जाधा जाते हुए दिख रहे हैं, इसको छोड़ कर और किसी ग्रह का प्रभाव नहीं रहेगा लगन पर, लगन के स्वामी जब आपके 12 स्थान में आ जाएंगे, 12 तरीक को, तो उसके आमने सामने आते हैं, स्पेशली मकर और कुम्भ लगने के लिए, थोड़ा प्रॉब्लमेटिक समय होता है, क्योंकि दोनों के आपस में बहुत बनती नहीं, बाप बेटे का रिष्टा है, लेकिन जो संबंद है दोनों के वो बहुत अच्छे नहीं, तो थोड़ी बहुत प फिर भी शनी महराज क्योंकि वक्री हैं, तो बारा तारीक तक तो आपके जीवन में कुछ सकरात्मक हो सकता है और आपके अंदर काफी बल भी रहेगा, कुछ विशेश करते हैं जो आपके लिए इस महीने बन रहे हैं, मालव्वे योग बनेगा जो पंच महापुरुष यो के लिए प्रॉपर्टी के लिए अच्छा योग है, बुद्ध क्योंकि दो तारीक को ही आपके पांच्वे स्थान में आ जाएंगे और पांच्वे स्थान के ही स्वामी है, तो वो भी एक राज्योग बनाएंगे और ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, इसके स चाते हैं, कुछ नया जानना चाते हैं, उनके लिए महीना बहुत लाबकारी रहने वाला है, तो ओवरल बहुत अच्छा महीना है, बस सेहत का थोड़ा ध्यान रखेगा, स्पेशली जब शनी का राशी परिवरतन होगा 12 तरीक के आसपास, जब गिर जाएंगे वापस मकर म उसके आसपास के कुछ दिन थोड़ा आपके लिए sensitive रहने वाले हैं, सेहत के हिसाब से भी और वैसे भी थोड़ा sensitive समय रहेगा, इस महीने आपको अपने ओपर थोड़ा विश्वास बढ़ाना पड़ेगा, और यदि आप अपने व्यक्तित्व में transformation, changes, परिवरतन लाने के बारे में बहुत समय से सोच रहे थे, तो ये महीना बहुत important है, क्योंकि जैसा मैंने कहा, थोड़ा detached feel करेंगे, जब हम बाहरी दुनिया से थोड़ा cut जाते हैं, तो अभी हम कुछ अपने अंदर changes ला पाते हैं, वरना focus कभी भी नहीं रहता, क्योंकि focus हमारा छिन भिन रहता है, कई चीजों पर रहता है, लेकिन जब हम अंतरमुकी हो जाते हैं, कुछ समय के लिए detached हो जाते हैं, तो अपने अंदर changes लाने का सबसे अच्छा मौका होता है, कुछ भी मुश्किल होता है यदि इस महीने में, उसको एक challenge की तरह accept कीजिए, तभी उसमें कुछ अच्छा ला पाएंगे, और कई जगा पर आपको अपने अंदर positive-ness लानी पड़ेगी, क्योंकि और किसी source से शायद ना मिले, इसलिए आपको अपने अंदर से motivation, self motivation, self inspiration और positive-ness आपको खोद ही अपने अंदर लानी पड़ेगी, दोती नगरात्मक चीजें हो सकती हैं, एक आपके कुछ नीजी संबंधों में दरार आ सकती है, कई जो नीजी कई बहुत close लोग हैं, आपके उनके साथ संबंध बिगड़ सकते हैं, कोई opportunity आपके हाथ से बहुत past से निगल सकती है, और वो भी आपको बहुत विचलित करेग लेकिन कई विगन भी इस समय में दूर हो सकते हैं, महिने के जो बीच के दस दिन है, ये है अध्यात्मक के तरफ जाने का, ये है अंतर मुखी होने का, ये है अपने बारे में और जानने का, जो महिने के अंतिम भाग है, अंतिम भाग है दस दिन है जो, ये परिशान करेंग को देखा जाता है दस्वे स्थान पर शनी की द्रिश्टी रहेगी जो लगने के सवामी है हार्ड वर करवाएंगे लेकिन महनत का रेजल्ट भी देंगे तो बारा तारीक तक तो शनी महराज का साथ है तेरा तारीक तक शुक्र का साथ भी मिलेगा क्योंकि शुक्र आपके लिए योग कारक हैं और राज योग बनाकर बैटे हैं पंच महापूरश योग बनाकर बैटे हैं दृष्टी डालेंगे दस्वे स्थान पर तो यह अच्छा रहेगा और सबसे अच्छी चीज मंगल की दृष्टी रहेगी मंगल की आठवी दृष्टी और क्योंकि मंगल खुद दसवे घर के स्वामी है कुछ चेंज चाह रहते आप अपने करियर में जौब चेंज करना चाहते थे जौब छूट गई थी नई जौब ढूंड रहे थे देश से बाहर जाना चाहते थे इ ब्रहस्पती की भी नवी दृष्टी दसवे स्थान पर पड़ेगी क्योंकि ब्रहस्पती धनस्थान में होंगे तो यह जो महीना है कारेक शेत्र से पैसा भी बहुत आएगा कुछ इंक्रिमेंट आदी रुके हुए थे तो वह बहुत अराम से मिल जाएंगे और सेलरी में व्रिद्धी चाहते थे प्रमोशन चाहते थे इन सब संबंदों में भी आपको कुछ न कुछ सकरात्मक देखने को मिल सकता है अच्छी स्थिती दिख रही है करियर के हिसाब से इस महीने का आपको लाव अवश्य उठाना है कावी साहसी रखेंगे साहसी रहेंगे साहस मंद में वो पूरी हो सकती है और कुछ बहुत नया भी जान सकते हैं अपने करियर के बारे में हो सकता है अपने स्किल को एन्हेंस करने के लिए कुछ नया सीखें कोई नया कोर्स जोइन करें आजकल जो बड़ी-बड़ी MNCs होती है वो अपने employees को on the job ही कुछ नया कोर्स द आगे बढ़ेंगे नई opportunities आएंगी दो-तिन नकरात्मक चीजें हैं उनका ध्यान रटना है emotions का प्रयोग मत कीजेगा कारेक्षेत्र में वो बहुत ही नकरात्मक प्रभावर डालेगा आप कुछ कारें बहुत डिले करेंगे वो भी नकरात्मक प्रभावर डालेगा कुछ भी शुरुवाती भाग है जो महनत कर रहे थे उसके अच्छे परिणाम मिलेंगे महीने के बीच के भाग में एक लीडर बनके उभरने का आपको मौका मिल सकता है specially corporate सेक्टर में जो महीने का अंतिम भाग है कि आपको अपने करियर के वारे में और जानने का मौका देगा और कहां आप अपने आपको देखते हैं करियर के हिसाब से महीना बहुत अच्छा है यदि आप tourism sector से जुड़ा fashion से जुड़ा कोई कलात्मक काम करते हैं artistic काम करते हैं या फिर आप teaching से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो ये पूरा महीना आपके लिए बहुत अच्छा है अब चल होंगे बारा तारीक तक यहीं पर बैठेंगे लगन में तो सपोर्ट मिलेगा बारा तारीक तक महनत बहुत करनी पड़े की वक्रिशनी है लेकिन बहुत अच्छे रिजल्ट आपको business में मिल सकते हैं क्योंकि सब्तम से अश्टम में ब्रहस्पती हैं जो अपनी हिराशी में अपने से ग्यारवे में यानि की मिथुन में तो वहां तक समय बहुत अच्छा रहेगा यह मालीजिए जो महीने का शुरुवाती आदा भाग है 15 तारीक तक का वह आपके business में बहुत अच्छा है उसके बाद क्योंकि सूर्य जो सात्वे स्थान के स्वामी है वह सात्वे से बारवे में यानि की लगन से छटे में आ जाएंगे और वहां पर थोड़ी problem हो सकती है खर्चे बढ़ सकते हैं government से कोई problem आ सकती है losses हो सकते हैं काम अटक सकते हैं लेकिन फिर भी इतना नकरात्मक नहीं होगा क्योंकि सब्तम से स्टम में ब्रहस्पती बैठे रहेंगे तो थोड़ी unstable अवश्य होंगी लेकिन उन सब में बहुत हद तक आप काबू पालेंगे लेकिन तब भी कोशिश कीजेगा कि चीजों को simple रखें ज्यादा risk ना ले 15 तरीक के बाद ये महीना आपको अपने past negative experience से निकल कर कुछ नया करना पड़ेगा अपने business में तभी कुछ काफी उर्जात्मक रहेंगे और उस उर्जा का आप बहुत अच्छी तरह से यूज कर सकते हैं यूटिलाइजेशन कर सकते हैं अपने business में बहुत creative रहने वाले हैं आप इस महीने और उस creativity का भरपूर प्रयोग करेंगे अपने business को और आगे लेके जाने के लिए दोती नकर workshop कीजिएगा इसके साथ ही कोई भी छोटी मोटी चीज को छोटा मोटा नहीं समझना कोई छोटा मोटा दुश्मन हो कोई काम छोटा मोटा अटग गया हो यह शुरू में आपको छोटे मोटे लगेंगे बात में यही चीज एक विकराल रूप ले सकते हैं तो किसी भी चीज को एकनोर नहीं करना जो भी आपके नजरों के सामने आए उस चीज को उसी समय सॉल्व कर लेना बना प्रॉब्लम होगी ऐसा लग रहा है कि कोई कानूनी संबंदित आपका काम अटा करहा था या तो नोटिस आया हुआ था इंकम टेक्स का नोटिस आ गया किसी और चीज का और वो आपने लाइटली ले लिया हो सकता है उसके संबंद में भी इस महीने आपको कोई प्रॉब्लम जहलने को पड़े जो महीने का शुरुवाती भागय इसमें उर्जा बहुत रहेगी और उसको आप बहुत अच्छी तरह से यूटिलाइज कर पाएंगे जो महीने का ब यदि आप गार्मेंट से जुड़ा कोई बिजनस करते हैं यदि आप आईटी से जुड़ा कोई बिजनस करते हैं या फिर यदि आप एंटेटेंवेंट इंडर्स्ट्री से जुड़ा कोई भी बिजनस करते हैं यह पूरा महीना काफी लावकारी है आप चलते हैं फाइनसे investment expenses के तरफ यह महीना overall आपके लिए पैसे के हिसाब से अच्छा दिख रहा है क्यों क्योंकि धनभाव के स्वामी ब्रहस्पती धनभाव में ही रहेंगे और वही आपके लावस्थान के स्वामी हैं तो बहुत महत्वपोन हो जाते हैं आपके लिए तो पैसा तो आता हुआ दिख रहा है लेकिन क्योंकि लगने के स्वामी शनी पतित होकर बारवे स्थान में चल इस महीने थोड़ा बहुत खर्चा भी access हो सकता है ऐसा खर्चा हो सकता है जिसके लिए शायद अब तयार नहीं थे अब बात करते हैं investment की महीने का जो शुरुवाती भाग है इसमें no profit no loss वाली situation रहेगी कहीं से पैसा आएगा, कहीं से थोड़ा चला जाएगा तो जादा मुनाफ़ा नहीं देख रहा तो सोच समझ कर पैसा लगाईएगा जो महीने का बीच का भाग है share market आदी में invest करने के लिए समय तो अच्छा रहेगा लेकिन किसी पर भरोसा करके नहीं इवन यदि आप किसी agent के थुरू भी करते हैं खुद भी study कीजिएगा फिर double check करकर agent के थुरू आपको invest करना है जो महीने का अंतिम भाग है इसमें भी almost यहीं रहेगा कहीं से थोड़ा बहुत loss हो सकता है लेकिन अचानक से बहुत अच्छा आपको profit भी हो सकता है specially 25 तारीक के बाद तो यह आपका investment का हाल रहेगा थोड़ा जादा खर्चा हो सकता है वह महीने के शुरुवाती भाग में होता हुआ दिख रहा है शुरुवाती भाग में अनिश्यत खर्चा होगा और घर पर भी खर्चा होगा घर के या तो renovation पर या कुछ तोड़ फोड़ हो गई होगी उस पर कुछ repair कराना हो उस पर गाड़ी पर भी वाहन पर भी खर्चा महीने के शुरुवाती भाग में होगा महीने के बीच के भाग में थोड़ा बहुत कंट्रोल आएगा लेकिन सेहत पर थोड़ा भी लेना चाह रहे हो तो वहाँ पर भी थोड़ा पैसा जाता हुआ देख रहे हैं लेकिन उसको खर्चा नहीं कह सकते वह investment ही होगी लेकिन हाँ आपका cash है वह थोड़ा बहुत कम अवश्य होगा चलते हैं love life की तरफ सबसे पहले बात करेंगे no contact situation की जो लोग थोड़ा सा प्रयास करेंगे चीजों को ठीक करने का प्रयत्न करेंगे एक drive रहेगी जिनके अंदर जो बहुत efforts जा लेंगे उनके लिए थोड़ा बहुत chance है कि शायद महीने के बीच के समय तक आते आते आपका जो no contact situation है वो ठीक हो जाएगी और दुबारा बातचीत start हो जाएगी और इ नया relationship start करने के लिए अच्छा महीना है नई संभावना है आपके लिए खुलेंगी नई possibilities आपके लिए होंगी और अपने विवहार में यदि आपने सौमेता रखी थोड़ा आपके अंदर आकर्शन रहा आप समझ पाए कि आपके perspective partner को आप में क्या समझ आ रहा है और आपन ने वही अपना पार्ट जादा reflect किया तो आपके लिए chances हैं कि इस महीने आपका नया relationship start हो सकता है अब चलते हैं जो लोग को already relationship में है पांचवे स्थान को देखा जाता है वहाँ पर सूर्य का होना 15 तारीक तक बहुत अच्छा तो result नहीं देगा कुछ ना कुछ problem आ सकती है क क्योंकि सूर्य का प्रभाव love life, married life के लिए थोड़ असा नकरात्मक होता है बुद्ध आ जाएंगे बुद्ध आतित्ययोग बन जाएगा महीने के शुरुवात में ही तो थोड़ा बहुत वहां से relief मिरेगा क्योंकि बुद्ध पांचवे स्थान के ही स्वामी है जब 15 तार चल रही थी तो चीज़ें स्टेवल हो जाएंगे यह महीना भाग्य साथ देगा आपको चीजों को ठीक करने के लिए मौके कहीं मिलेंगे अगर बहुत जादा प्रॉब्लम्स भी आ गए थी रिलेशन्चिप में वह भी ठीक हो सकती है ट्रस्ट बढ़ेगा विश्वास रहता है वो भी कम होगा और एक दुस्ते के साथ बहुत अच्छा समय फेतीत कर पाएंगे बहुत ही सकरात्मक महीना दिख रहा है स्पेशली जो महीने का मध्य भाग के बात का समय है दो तिन चीजों का ध्यान रखना है कुछ छुपाईएगा मत चीट मत कीजिएगा बातो के साथ ही अपने पार्टनर की नीट को भी समझने की कोशिश किजिए यह तीन चार चीजे नहीं करी तो नकरात्मक प्रभाव पड़ेगा महीने का जो शुरुवाती भाग है बहुत अच्छा है जैसा मैंने कहा था उनको भी मौका मिल सकता है जिनके रिलिशन्शिप में ब बहुत इंक्रीज हो जाएगा तो अच्छा महीना है यह रिलेशन्शिप के लिए आप चलते हैं मैरेड लाइफ की तरफ मैरेड लाइफ की जहां तक बात है शनी महराज की दृष्टी रहेगी लेकिन क्योंकि सब्तम स्थान सूर्य का है तो वैसे थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स जाद आएंगी ऐसा क्यूंकि 12 तारीक तक तो शनी महराज का साथ मिलेगा तो चोटी मोटी कोई प्रॉब्लम्स आती भी है तो सॉल्व हो जाएंगी लेकिन उसके बाद 12 तारीक को शनी महराज चल जाएंगे 12 स्थान में लगने से जो सब्तम से छटा होगा बहुत अच्छी पोजिशन नहीं है और उसके साथ ही सूर्य जो सब्तम सान के स्वामी है वो 15 तारीक तक रहेंगे सब्तम से 11 में वहां तक चीज़ें ठीक रहेंगी लेकिन फिर 15 तारीक को वो भी छटे स्थान में आ जाएंगी जो सब्तम से 12 स्थान है तो लेटर हाफ सब्सक्राइगा तो चीज़ें ठीक रहेंगी मन में कुछ भी हो प्यार भरे शब्दों हो या कुछ चीज़ें डिसकस करनी हो वो करिएगा लेकिन अराम से गुस्से से नहीं इगो से नहीं अराम से करना है यह फील कर आई अपने लाइफ पार्टनर को कि आप अंकंडिशन तो common friends का घरवालों का साथ ले सकते हैं चीजों को sort out करने के लिए या आजकल तो professional consultations भी अवलेबल है तो वो भी आप कर सकते हैं जो भी है यदि आपने ये महीना 104 रूप से चला लिया तो आपका विवाहिक जीवन आगे चलकर और stable ही होगा दो-तिन नकरात्मक points हैं जैसा म मत कीजेगा और प्रायोरिटी नहीं रखने के कारण अपने लाइफ पार्टनर को बाकी चीजों में ज्यादा लिप्त रहने के कारण थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है तो इन 3-4 चीजों का अपने ध्यान रखना है जो महीने का शुरुआती भाग है इसमें थोड़ लाइफ के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमाइटिक समय हो सकता है थोड़ा ध्यान दीजेगा आप चलते हैं स्टूरेंस की तरफ सबसे पहले जिनका कोई एक्जाम है उनके बारे में बात करेंगे महीने के शुरुआती दस दिन में कोई एक्जाम होता है तो ठीक थाक सा रि उसके कारण नकरात्मक रिजल्ट्स आ सकते हैं जो महीने का अंतिम भाग है यहां पर कोई एक्जाम पड़ता है सबसे अच्छी रिजल्ट आपको इसी समय में प्राप्त होंगे पांचवे स्थान को देखा जाता है स्टूरेंस के लिए वहां पर सूरे रहेंगे 15 तारीक तक अच्छा है और दो तारीक को बुद्ध आ जाएंगे तो बुद्ध अधित्य योग बन जाएगा दो स्टूरेंस के लिए बहुत अच्छा होता है तो ओवरॉल तो यह जो महीना है स्टूरेंस के लिए अच्छा ही दिख रहा है तेरा तारीक को शुक्र भी आ जाएंग उनके लिए भी महीना अच्छा है higher studies 9000 से देखते हैं केटू रहेंगे तो जो research करते हैं कुछ उनके लिए सहायता होगी और जो research के लिए या higher studies के लिए देश से बाहर जाना चाते थे उनको भी कुछ सहायता मिल सकती है क्यूं क्यूंकि अंगारक योग बनाते हुए मंगल सीधा 9000 पर और केटू पर दिश्टी डालेंगे तो जो higher studies के लिए बाहर जाना चाते थे उनको लाव मिलेगा यह महीना एक पूर्णत का भाव ला देगा आपके अंदर जो काम अटक रहे थे पूरे हो सकते हैं अपनी studies को लेकर understanding better होगी और आप फालतु की चीजों से निकलने का प्रयास करेंगे और निकल भी पाएंगे कई जगा भागे का साथ मिलेगा और कई जगा से आपको सहायत अब प्राप्त होगी दो तिन नेगेटिव चीजें हो सकती हैं ध्यान रखना है लालच में नहीं आना कभी कभी स्टूडेंस पार्ट टाइंग जॉब के चक्कर में अपना नुकसान तो कराते ही हैं अपने studies पे भी बहुत नेगेटिव इंपक्ट डालते हैं स्टेबल होकर निरने ना लेना जल्दबाजी में निरने लेना आपको और भारी पड़ सकता है और इसके साथ ही अपने family से थोड़ा सा छुपा के कोई निरने लेना वो भी आपके लिए नकरात्मक हो सकता है महीने के शुरुवाती भाग में आपको कुछ ऐसा प्राप्त ह हो सकता है जो आपके उत्साह के लेवल को बढ़ाएगा महीने के बीच के भाग में भागय का बहुत साथ मिलने वाला है और महीने के अंत्यम भाग में तो आपके लिए अत्यन्त शुप समय रहेगा तो और अवर ओवरॉल स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा समय है थोड़ा आपको सेहत का ध्यान देना होगा सर से संबंदित प्रॉब्लम तंग कर सकती है पैरों से संबंदित थाइरोइट की प्रॉब्लम उत्पन हो सकती है चैकप करा लिजेगा तो यह सारी दिक्कते रह सकती है हड्डियों के रोग भी इस महीने बहुत तंग करेंगे थोड़ा और डिटेल में जाते हैं महीने का जो शुरुवाती भाग है इसमें आपको डाइबटीज यदि है तो प्रॉब्लम होंगी होर्मोनल डिसॉडर्स तंग करेंगे इसके साथ ही नहीं आपको डाइबटीज बॉर्डर लाइन पे थे तो हो सकता है आपका डाइबट भाग है इसमें दुबारा हऊर्मोनल ót डिसॉडर्ट के रोग तंग करेंगे थोड़ा एनरजी भी कम रहसकती है निउट्विश्णले अटविशंची भी तंग कर सकती है महीने का जो अन्तिम भाग है जो ऑपाय यह है कि आपको महीने के शुरुवाती भाग में ही किसी भी व्यक्ति का आर्थिक रूप से थोड़ा उनकी साहता करनी है इसके साथ ही आपको शनी मंदिर में जाकर 11 सरसों के तेल के दिये अरपन करने हैं हर सरसों के तेल के दिये में कुछ अक्षत यानिकी चावल डाल लीजेगा और फिर वहां बैटकर शनी चारीशा का पांच बार हनुमान चारीशा का पांच बार पाट करना है यह उपाए रहेगा चैनल पे नहीं है सब्स्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए मिलता हूं अगली वीडियो में तत्त के लिए ओब नमाट